Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स ग्रुप सी पोस्ट के लिए इनवाइट की गई है वेरियस यूनिट्स में। इसके बारे में हम बात करेंगे कैसे आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स स्टेप बाय स्टेप हम सारी प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं और इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है या फिर आप jobrasta डॉट कॉम पर विजिट करेंगे तो आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल जाएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये वैकेंसी ऑथेंटिकेट है या नहीं है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है, जो कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर रहेगा 3 से 9 अप्रैल 2021 का, इसमें ये नोटिस जारी किया गया है जो कि ग्रुप सी सिविलियन पोस्ट के लिए रहेगा। वेस्टर्न एयर कमांड के साथ साथ और भी आपके जो भी यूनिट्स हैं उनमें आपकी वैकेंसीज यहाँ पर निकाली गई है और आप इसमें ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका ऑफिशियल लिंक जो नोटिफिकेशन है या फॉर्म है, इसका लिंक मैंने आपको jobrasta डॉट कॉम पर प्रोवाइड कर दिया है, तो आप वहां पर जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले बात कर लेते हैं वैकेंसीज के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए ऑल इंडिया वैकेंसी है, एलिजिबल इंडियन सिटीजन इसमें आवेदन कर सकते हैं। 10वीं क्लास पास आउट, 12वीं क्लास पास आउट या फिर आप ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं, आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। मल्टीपल पोस्ट के लिए आपसे यहाँ पर आपसे ऑफलाइन आवेदन इनवाइट किए गए हैं। तो आपको यहाँ पर यूनिट वाइज वैकेंसीज की लिस्ट देखने को मिल जाएगी, जो कि आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सबसे लास्ट में आना है और यहाँ पर देखिए आपका एज क्राइटेरिया है जो कि 18 से 25 साल है और ये लास्ट डेट पर काउंट होगा। अब यहाँ पर जो ये फॉर्म है इसमें आप 30 दिन के अंदर इस फॉर्म को सेंड कर सकते हैं, जब भी यहाँ पर आपका जो ये न्यूज़पेपर में आएगा। तो जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ये न्यूज़पेपर है आपके 3 अप्रैल का, तो 3 अप्रैल से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। इसके बाद 2 मई 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और 2 मई 2021 को ही आपका एज क्राइटेरिया काउंट होगा। एलिजिबिलिटी कंडीशंस की बात करें तो यहाँ पर देखिए आपको बाई पोस्ट आपकी जो डिटेल्स हैं वो दी गई हैं। ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं आप, 12वीं क्लास पास आउट हैं या फिर आप 10 क्लास पास आउट हैं, 10 प्लस I T I आपके पास है, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आप चाहें तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको हर एक पोस्ट के लिए अलग से फॉर्म फिल कर कर सेंड करना होगा। तो आप अपनी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को चेक करें, जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसका जो ये फॉर्म है ये आपको यहाँ पर परफॉर्मा दिया गया है। अब इस परफॉर्मा का आपको करना क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो आप अप्लाई करेंगे इस परफॉर्मा के अकॉर्डिंग आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये फॉर्म है ये आपको टाइप करवाना होगा। टाइप करवाने के बाद आप इसमें यहाँ पर फ्रेंड्स अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ दिए गए एड्रेस पर आप इसे सेंड करेंगे। यही डिटेल आपको यहाँ पर इस सेक्शन में दी गई है। आपको ये टाइप करवाना है इंग्लिश या हिंदी, जैसे भी आप यहाँ पर इसको टाइप करवाना चाहें। तो ये इंग्लिश में है तो आप इंग्लिश में इसका जो परफॉर्मा है या फॉर्मेट है ये टाइप करवा सकते हैं और उसके बाद फिल करके दिए गए एड्रेस पर आप सेंड कर सकते हैं।
अब एड्रेस कौन सा है, तो यहाँ पर देखिए इस साइड में आपको जो ये वैकेंसीज दी गई हैं, वैकेंसीज के साइड में आपको मिल जाता है एड्रेस। जैसे आपको यहाँ पर सेंड करना है तो आप इस एड्रेस पर सेंड कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर एड्रेस मिल जाएंगे, यूनिट वाइज आपको अलग अलग एड्रेस दिए गए हैं, इन्हीं एड्रेस पर आप इसको सेंड करेंगे। अब इस एप्लीकेशन फॉर्म में क्या क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है। सबसे पहले फ्रेंड्स देखिए, जब आप इस परफॉर्मा को ए फोर साइज पेपर पर बनवा लेंगे, आपको यहाँ पर application for the post of, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर ऊपर आते हैं तो आपको यहाँ पर पोस्ट का नाम देखने को मिल जाता है। जैसे मान लीजिए आप स्टेनो ग्रेड टू के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप स्टेनो ग्रेड टू लिखेंगे। अब ये किस यूनिट में है तो आपको यूनिट का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे ये है साउथर्न एयर कमांड यूनिट, तो आपको उस वाले पहले वाले ऑप्शन में यही फिल करना होगा, मैनुअली आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पर यही डिटेल फ्रेंड्स आप फिल कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपको यहाँ पर आपकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोग्राफ, मतलब जो फोटोग्राफ आप यहाँ लगाएंगे उसको क्रॉस साइन आप जरूर करेंगे। आपका जो नेम है ब्लॉक लेटर्स में मीन्स कैपिटल लेटर्स में, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। आपका फादर नेम आपको यहाँ फिल करना है और आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। साथ में बर्थ सर्टिफिकेट आपको सेल्फ अटेस्टेड करके अटैच करना होगा। अब बर्थ सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट या मार्कशीट भी आप यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड करके सेंड कर सकते हैं। इसके बाद है age on the last date. तो फ्रेंड्स इसकी लास्ट डेट जैसे मैंने कहा आपकी जो लास्ट डेट रहेगी वो तीस दिन है, जो कि दो मई दो हज़ार इक्कीस आपकी रहेगी। इसके लिए फ्रेंड्स आप गूगल पर एज कैलकुलेटर सर्च कर सकते हैं और ये सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर है आपका जो एज है वो किस डेट पर आप काउंट करेंगे, तो दो मई दो हज़ार इक्कीस को आप ये एज काउंट करेंगे। इसके बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर ऊपर लिख सकते हैं। इसके बाद इसे आप कैलकुलेट करेंगे। आपको कैलकुलेट करने के बाद यहाँ पर एज क्राइटेरिया मिलेगा, जैसे बीस साल ग्यारह महीना जीरो दिन, जो भी आपको यहाँ पर मिलता है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो आप यहाँ पर बीस साल दस महीने पंद्रह दिन पाँच दिन जो भी आपका एज काउंट होकर आता है वो आप यहां पर मेंशन कर देंगे। इधर है आपका एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, मतलब आपका पत्राचार का जो एड्रेस है वो आपको देना है। तो आपका हाउस नंबर या स्ट्रीट या village, post office, district, state, pin code, ये बेसिक जानकारी आपको फिल करनी होगी। कॉरेस्पॉन्डेंस एंड परमानेंट सेम है तो आप सेम सेम एंट्री कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी का कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर देना होगा और ये भी आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, क्या आपकी कौन कौन सी क्वालिफिकेशन है आपके पास, मान लीजिए आप ट्वेल्थ पास आउट हैं, ग्रेजुएट पास आउट हैं, आप उसकी जानकारी दे सकते हैं और उसकी भी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको देनी होगी। मान लीजिए आप ग्रेजुएट फिल कर रहे हैं तो टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन सारी मार्कशीट आपको सेल्फ अटेस्टेड करके सेंड करनी होगी। कोई अदर क्वालिफिकेशन है या एक्सपीरियंस है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। किस कैटेगरी में आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर general, OBC, SC, ST, ex serviceman, स्पोर्ट्स पर्सन या पीएच कैंडिडेट, उससे रिलेटेड भी डॉक्यूमेंट आपको सेंड करने होंगे। कोई टेक्निकल ट्रेनिंग है या एक्सपीरियंस है, मतलब आईटीआई या उसकी जानकारी आप देना चाहें दे सकते हैं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, मूल निवास प्रमाण पत्र आपको शो करना होगा, आप सेल्फ अटेस्टेड कॉपी यहाँ पर अटैच कर देंगे। इसके बाद अगर आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रोजगार कार्यालय में पंजीकृत हैं तो आप यहाँ पर यस या नो करके उसकी जानकारी दे सकते हैं। सिग्नेचर आपको करना है, डेट आपको यहाँ मेंशन करनी होगी। इधर आपको ऑप्शन दिया गया है फॉर ऑफिशियल रिकॉर्ड ओनली, तो ये ऑफिशियल रिकॉर्ड के लिए रहेगा, आपको यहाँ पर कोई भी ऑप्शन में कोई भी डिटेल फिल नहीं करनी। ये है आपका एडमिट कार्ड या एक्नॉलेजमेंट कार्ड जो कि आपके पास घर आएगा। इसमें आपको पोस्ट ऑफ किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपको यहाँ पर आपकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोग्राफ यहाँ पर देनी है, नाम, फादर नेम, आपका एड्रेस आपको देना होगा। बाकी ये ऑप्शन आप यहाँ पर ब्लैंक छोड़ेंगे। तो यही आपका एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आपको टाइप करवाना होगा। आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप सेल्फ अटेस्टेड करके सेंड करेंगे। लास्ट डेट जैसे मैंने कहा आपके यहाँ पर 30 दिन रहेगी। Date of publication of advertisement जो कि है 3 अप्रैल 2021। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है जो भी आपके टेक्निकल क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, ये सब आप यहाँ पर सेंड करेंगे। सेंट्रल लिस्ट ऑफ ओबीसी के अकॉर्डिंग आपको आपका सर्टिफिकेट जो है वो सेंड करना होगा, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको सेंड करना है। आपको यहाँ पर दस रुपये का जो पोस्टल स्टाम्प होता है वो आपको लगाना होगा सेल्फ एड्रेस एनवलप पर, और आपके जो सेल्फ एड्रेस एनवलप है वो आप एक्स्ट्रा एनवलप सेंड करेंगे। साथ में आपको दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी एप्लीकेशन फॉर्म पर फिक्स करके सेंड करनी होगी। और आप चाहें तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग आवेदन कर सकते हैं, एक पोस्ट के लिए एक ही आवेदन आपको करना है। मल्टीपल पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, चाहे तीन, चार, पाँच, जो पोस्ट के लिए अप्लाई करना है उसके लिए आप अलग-अलग फॉर्म को फिल करेंगे। बस ये ध्यान रखिएगा, एक एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको यहाँ पर जो आपका एनवलप है उस पर आपको देना है, ऊपर लिखना होगा application for the post of और किस कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं, साथ में सेल्फ एड्रेस एनवलप जिसपे दस रुपये का आपको पोस्टल जो आपकी टिकट होती है वो आपकी लगी होनी चाहिए, उसी में ही आपका एडमिट कार्ड आएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है, क्या क्या डिटेल्स आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म में फिल करनी है। और यहाँ पर फ्रेंड्स शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को जो एडमिट कार्ड है वो मिल जाता है, और यहाँ पर आपसे कहा भी गया है एलिजिबल कैंडिडेट जो होंगे उनको ही इशू किया जाएगा आपका रिटन टेस्ट का एडमिट कार्ड। तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड आपको जानकारी jobrasta डॉट कॉम पर मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में हम बात कर चुके हैं जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आपको ऑफलाइन फॉर्म, आपका नोटिफिकेशन, वेबसाइट लिंक सब आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, मीन्स jobrasta डॉट कॉम पर दिया गया है। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.